दोस्तो गरूर पुरान के अनुसार अगर आप इन पांच आदतों में से किसी भी एक आदत को अपनाते हैं तो आपके पास जादा दिन तक धन नहीं टिक पाएगा और आप बहुत ही जल्द कंगाल हो जाओगे तो चलिए मैं आपको इन पांच आदतों के बारे में बता देता हूँ जिने आपको भूल कर भी नहीं करना चाहिए नम्मर एक गंदे कपड़े पहनना गरूर पुरान के अनुसार अगर कोई हर समय गंदे कपड़े पहनता है तो मालचमी उससे नराज रहती है मा लच्मी को साप सपाई बहुत पसंद है वो ऐसे घर में वास करती है जहां सवचता बनी रहती है नम्मर दो दूसरों में कमिया निकालने वाला गरुपुराण के अनुसार जो लोग सभाव से आलोचना करने वाले होते हैं तो उनके जीवन में धरिदता बनी रहती है इस सभाव में बेवजा चिखने चिलनाने वाले दुसरों की बुराई करने वाले और बुरा बोलने वाले सामिल है नम्मर तीन सुरुदे के बाद तक सोने वाले गरुपुराण के अनुसार जादा देर तक सोने वाले लोग आलसी होते हैं ऐसे व्यक्ति की जीवन में कई त पास होने वाले धन का घमंड हो जाता है वह बोधिक रूप से कमजोर होता है ऐसे लोगों के घर में माता लच्मी ज्यादा समय तक वास नहीं करती है गरूर पुरान के अनुसार अगर कोई वेक्ती परिस्रम से जी चुराता है उन्हें सोपे हुए कामों को वो ठीक से नहीं करता है तो माता लच्मी नराज होती है साथ ही जो लोग मेहनत को ना करके दुसरों को नीचा गिराने की कोशिस करते हैं उनसे सफलता दूर भागती है तो दोस्तों ये थे वो पांच आदते जिने भूलकर भी आपको नहीं करना चाहिए तो आज की वीडियो में इतना आई अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें और इसी तरह का वीडियो देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले